जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। और कार्यक्रम शुरू करने से पहले एक बार फिर आप सबसे मेरी अपील कि मेरे इस कार्यक्रम को अपने एक नहीं, दो नहीं, पांच पांच कॉन्टैक्ट्स के साथ व्हाट्सएप या एसएमएस के जरिए साझा कीजिए ताकि इस संदेश को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके। सबसे पहले मैं आपको यह तस्वीर दिखाना चाहता हूं। यह हैं रिपब्लिक के संपादक Arnab गोस्वामी और तलोजा जेल से रिहा होने के बाद इनके हाव भाव देखिए हुजूर। हाव भाव से ऐसे लग रहा है जैसे कोई राजनेता चुनावी रैली करने आया है। इस हाव भाव से कभी कहीं पर भी पता चल रहा है कि यह शख्स एक पत्रकार है। आज इनके चाटुकार यह कह रहे हैं कि Arnab गोस्वामी एक राष्ट्रीय आइकन हो चुका है, एक राष्ट्रीय हीरो है। तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि जिस शख्स को सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी का आशीर्वाद हो, जिस शख्स के पीछे पूरी फौज खड़ी हो भारतीय जनता पार्टी की, देश के सबसे ज्यादा ताकतवर शख्स अमित शाह का जिसके सिर पर आशीर्वाद हो, वो राष्ट्रीय हीरो कहां से हो गया? हीरो तो वो होता है जो सत्ता से सवाल करता है। बताइए ना, सुशांत सिंह राजपूत के बारे में आप लगातार कहते रहे कि उसकी हत्या हुई है, हत्या हुई है। एक रिया चक्रवर्ती नाम की लड़की की जिंदगी बर्बाद कर दी तुमने। अब दो सरकारी संस्थाएं ये कह चुकी हैं कि हत्या नहीं है, इसमें कोई फाउल प्ले नहीं है। एम्स की रिपोर्ट जो कि एक सरकारी संस्था है और सीबीआई की रिपोर्ट जिसने कह दिया कि बैंक ट्रांजैक्शंस में, सुशांत सिंह राजपूत के बैंक ट्रांजैक्शंस में कोई दिक्कत नहीं है। आज जब यह शख्स इस तरह से हाथ हिलाकर बाहर आ रहा है और वंदे मातरम के नारे लगा रहा है तो इससे ज्यादा हास्यास्पद कुछ हो नहीं सकता है। मगर यह रिहा क्यों हुआ? यह रिहा इसलिए हुआ क्योंकि supreme Court ने उसे अंतरिम बेल दी है। जी हां, अंतरिम बेल दी है, रिहा नहीं हुआ है। anvay नायक सुसाइड केस में यह आदमी रिहा नहीं हुआ है, दोषमुक्त नहीं हुआ है, इसे सिर्फ अंतरिम बेल मिली है। लिहाजा अपनी पीठ मत थपथपाइए, अपने आप को हीरो मत बताइए। आप हीरो नहीं हैं, आप अभी भी अक्यूज्ड हैं, आप अभी भी आरोपी हैं। इतना कहने की शर्म कीजिए जो इसके प्रोपेगेंडा मशीनरी है। मगर मैं Supreme Court की बात करना चाहता हूं और मैं तारीफ करना चाहता हूं Supreme Court ने क्या कहा। आपकी स्क्रीन पर justice chandrachur ने कहा कि जब जब राज्य सरकारें अपने नागरिकों पर अत्याचार करेंगी, उन्हें पता होना चाहिए कि Supreme Court खड़ा है उन नागरिकों की, उन व्यक्तिगत लोगों की रक्षा करने के लिए। बहुत ही खूबसूरत विचार आपके justice chandrachur, और मैं सलाम करना चाहता हूं आपके, आपके इन बयानों के लिए। मगर justice chandrachur, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या हमारे समाज के दोहरे मापदंड है?
सिद्दीक कप्पन और इसके दो और साथी, केरला के ये पत्रकार जो आपकी स्क्रीन पर हैं, 5 अक्टूबर से जेल में हैं और इनके खिलाफ वो धाराएं लगा दी हैं उत्तर प्रदेश सरकार ने जो आतंकवादियों के खिलाफ लगाई जाती हैं। क्या आप जानते हैं कि इस शख्स की बेल एप्लीकेशन को लेकर supreme Court गए थे कपिल सिब्बल? क्या आपको याद है ना supreme Court ने क्या कहा था कि आप इलाहाबाद हाई कोर्ट जाइए या निचली अदालत में जाइए। इनके खिलाफ अदालत ने वो धाराएं लगा दी जो आतंकवादियों के खिलाफ लगाई जाती हैं। अब इन दो चेहरों पर गौर कीजिए। देखिए, मैं ये मिसालें आपके सामने पेश कर चुका हूं, मगर मजबूर हूं दोबारा उसे पेश करने के लिए, क्योंकि कल जो supreme Court ने ऑब्जर्वेशंस की हैं, जो बहुत ही खूबसूरत बातें उन्होंने कही हैं, उसकी पृष्ठभूमि में ये बातें कहनी बहुत जरूरी है। ये दो चेहरे, Varvara rao और स्टैन स्वामी। स्टैन स्वामी इतनी सी इल्तिजा कर रहे हैं अदालत के सामने कि मुझे स्ट्रॉ दे दिया जाए क्योंकि मुझे बीमारी है, मेरे हाथ कांपते हैं। अदालत ने एनआईए से, नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी से कह दिया, 20 दिन का समय दिया कि हम इन्हें स्ट्रॉ मुहैया कराएं ना कराएं। एक स्ट्रॉ के लिए 20 दिन का वक्त, 83 साल का एक कवि, एक समाज सेवी। बताइए ना justice chandrachur, फर्क क्यों है एक सिद्दीक कप्पन और एक arnab गोस्वामी के बीच में? या एक स्टैन स्वामी 83 साल का एक शख्स जिसके खिलाफ, जिसके, जिसे एल्गार परिषद मामले में बंद कर दिया गया है जेल में, उस पर ऐसा अत्याचार क्यों? Varvara rao, उनकी हालत इतनी बुरी है कि परिवार को यह पता चला कि उन्होंने अपने बिस्तर में पेशाब कर दिया है। उनके साथ जब उनके परिवार की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई तो वो उनका मानसिक संतुलन बिगड़ चुका था। उनके मुद्दे को लेकर जब भी supreme Court गए हैं उनके परिवार वाले, तो यह कहा गया कि नहीं साहब, आप बॉम्बे हाई कोर्ट जाइए या आप निचली अदालत जाइए। आज मैं हाथ जोड़कर आपसे प्रार्थना कर रहा हूं कि क्या इन लोगों का, क्या इन लोगों में और जिस शख्स को रिहा कर दिया गया है जो अंतरिम बेल पर है, रिहा नहीं माफ कीजिएगा, अंतरिम बेल पर है, क्या उनमें फर्क है? हम्म? क्योंकि जहां तक मुझे पता है, सुधा भारद्वाज, उमर खालिद, ये तमाम जो चेहरे मैं आपको दिखा रहा हूं, ये तमाम लोग जो हैं ये भाजपा विरोधी कहे जाते हैं और ये शख्स arnab गोस्वामी है भारतीय जनता पार्टी का पिछलग्गू। ये लोग जेल में हैं, इन पर बहुत कड़ी कड़ी धाराएं लगा दी गई हैं। सुधा भारद्वाज की भी तबीयत लगातार बिगड़ रही है। वो महिला जिसने जमीन पर जाके, जो अमेरिका में चाहती तो वहां रह सकती थी, मगर भारत में जमीन में जाके जिसने आदिवासियों के लिए काम किया, वंचितों के लिए काम किया, वो भी जेल में है। उनकी हालत, उनकी स्वा-, उनका स्वास्थ्य भी जो है वो बद से बदतर होता जा रहा है। मैं आज आपसे सिर्फ इतनी प्रार्थना कर रहा हूं कि फर्क क्यों?
मैं उम्मीद करता हूं कि आपने जो ये अहम बयान दिया है इसके बाद सूरत हाल बदलेंगे, बदलेंगे। गुजरात के अंदर एक धवल पटेल के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा कर दिया जाता है, देशद्रोह के तहत उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। उसने सिर्फ इतना लिखा होता है कि विजय रूपाणी के कामकाज से आला कमान खुश नहीं है, इसलिए उन्हें हटाया जा सकता है। सेडिशन का मामला लगा दिया जाता है और वो माफी मांगता है, तब जाके उसकी रिहाई होती है। यह हकीकत है, यह फर्क है एक धवल पटेल, एक सिद्दीक कप्पन और दूसरी तरफ एक Arnab गोस्वामी के बीच में। यह जो फर्क दिखाई दे रहा है ना मिलॉर्ड्स, मुझे उस पर आपत्ति है।